Welcome to my YouTube channel A to Z classes by Gaurav sir. हम लोग आज पढ़ेंगे रीजनिंग और एक नया चैप्टर स्टार्ट करूंगा, वो है आपके सामने लिखा हुआ Direction, या इसी को कहीं कहीं नाम देखोगे Direction सेंस टेस्ट। तो Direction का नाम आते ही आपके मन में क्या-क्या चलता होगा? नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट। जी हाँ, बिल्कुल सही चलता है। तो मेनली देखोगे तो there are four types of directions means, और सुने होगे क्या, मान लो ये ओरिजिन पॉइंट है, यहाँ से हम लोग चीज़ों को देखें तो नॉर्थ क्या होता है, ऊपर में होता है क्या, नॉर्थ, इसे क्या लिखते हैं, नॉर्थ। साउथ क्या हो जाएगा, नीचे में होता है। राइट साइड क्या होता है, इसे हम ऐसे खड़ा है नॉर्थ साउथ, राइट साइड हमारा हो गया ईस्ट और लेफ्ट साइड हमारा क्या हो गया, वेस्ट। यहाँ तक तो ठीक है। ये आपका चार Direction है और इसी दोनों के बीच में तो एंगल नहीं भी बोला जाए तो हर एक Direction के बीच का एंगल क्या होता है, 90 डिग्री, 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री और एक क्या हो जाएगा 90 डिग्री, और ये चारों मिलकर के क्या बनाता है, एक सर्कल बनाया, मीन्स 360। तो नहीं भी बोला जाए, जैसे बोलेगा ना क्वेश्चन में ही टर्नड राइट, तो समझ आना 90 डिग्री टर्न दे रहा है। जैसे मैं जाऊं इस तरह से जा रहा हूं तो 90 डिग्री राइट, तो हम सीधे इस तरह से हो गए, अगला 90 डिग्री राइट तो इस तरह से, तो इस तरह से हमें हमारा काम चलेगा। हम मीन्स चार डायरेक्शंस, यदि इन्हीं दोनों के बीच में, जैसे नॉर्थ और ईस्ट के बीच में, तो 45 डिग्री का एंगल हो गया, जैसे 90 का आधा क्या, ये 45, ये 45, तो इसे बोल दिया जाता है नॉर्थ ईस्ट। उसी तरह साउथ और ईस्ट के तो क्या बोला जाएगा, साउथ ईस्ट, साउथ ईस्ट, या इसी को शॉर्ट में बोल जाएगा एस ई। उसी तरह साउथ और वेस्ट जब दोगे बीच में तो क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट। और उसी तरह नॉर्थ और वेस्ट, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में क्या हो जाएगा, नॉर्थ वेस्ट। तो चार सब डायरेक्शंस, चार डायरेक्शंस, चार सब डायरेक्शंस ये हमारे पास होते हैं। ठीक है, समझा दिया, समझ में आ गया। आगे चलते हैं। अब देखो, जब घड़ी किस Direction में मूव करती होगी, तो इस Direction में, तो वॉच के Direction में जो चीज़ें चलती है उसे बोलते हैं क्लॉकवाइज। ये क्या आपका हो गया, ये हो गया क्लॉकवाइज मूवमेंट। मीन्स कोई चीज़ कोई ऐसे मूव करना शुरू करे तो इसे बोल देंगे क्लॉकवाइज। जस्ट इसके अपोजिट यहाँ Direction लगा दे रहा हूँ ताकि आप लोग को समझ में अच्छे से आ जाए। घड़ी के Direction से उल्टा, ठीक है, तो इसे क्या बोल दोगे, एंटी क्लॉकवाइज। एंटी क्लॉकवाइज क्या हो जाएगा ये, एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट, क्योंकि ये सब का काम आने वाला है इसलिए मैं समझा रहा हूँ। अब एक चीज़ और ध्यान देखते हैं, मान लो आप अभी इस Direction में हो, ठीक है। क्लॉकवाइज मान लो आप चलो 90 डिग्री, तो ये Direction से आप कहाँ चलोगे, इस Direction में हम यहाँ हो गए। फिर आपको क्लॉकवाइज 90 डिग्री, तो हम इस Direction से अब सीधे इस Direction में हो जाएंगे, मीन्स सीधे उल्टा चलने लगेंगे। फिर मैं यहाँ था, फिर हमको कोई बोला जाए क्लॉकवाइज 90 डिग्री, तो इस तरफ से चलने लगेंगे, तो आपको क्या हो जाएगा, फिर हमारा क्या हो जाएगा 90 डिग्री इस तरह से। और फिर आपको कोई यदि बोल दिया जाए क्लॉकवाइज, तो जिस Direction में थे क्या उसी Direction में नहीं चलने लगे, चलने लगे ना। यही होता है क्या, क्लॉकवाइज को ही आप बोल सकते हो राइट रोटेशन भी, राइट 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 चल रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, मान लो एक राइट राइट मीन्स चार राइट जैसे ही हमने चला तो क्या हो जाएगा, इनिशियल Direction में ही आ गया, मीन्स चार राइट चलने के बाद आप आ जाओगे ओरिजिनल Direction में ही। वाइस वर्सा फॉर लेफ्ट, जैसे वो भी प्रूफ कर दे रहा हूँ। मान लो आप इस Direction में थे, ठीक है, ठीक है, लेफ्ट चले तो लेफ्ट जब हो गया मीन्स एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी से उल्टा, तो पहला बार आप इस Direction में आ गए, अब फिर लेफ्ट 90 डिग्री लिया तो इस Direction में आ गए, फिर लेफ्ट हमने 90 डिग्री लिया तो इस Direction में आ गए, और अगला जैसे ही 90 डिग्री लोगे तो किस Direction में आ जाएंगे, हम आ जाएंगे इस Direction में। मीन्स चार लेफ्ट भी यदि ले लिए, लेफ्ट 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 लेफ्ट, तो भी क्या आ जाओगे आप, आ जाओगे ओरिजिनल Direction में। आप क्या आ जाओगे, आप आ जाओगे ओरिजिनल Direction में। ये समझना है, चार राइट या चार लेफ्ट लेने पे जिस Direction से आपने अपना मूवमेंट शुरू किया था उसी Direction में क्या हो जाओगे, आ जाओगे। यहाँ तक क्लियर है? जी हाँ, क्योंकि समझा रहा हूँ इसीलिए। एक चीज़ और होता है, क्या होता है, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। जैसे मैथ्स में पढ़ोगे यूज आएगा इसका, इसलिए बता रहा हूँ। पाइथागोरस थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम क्या है तो ध्यान से देखो। पाइथागोरस थ्योरम कभी पढ़ोगे कि ये मान लो हो जाता है बेस, एक कोई ट्रायंगल है, ये हो गया हाइट, और ये क्या हो गया, हाइपोटेनस। या इसी को शॉर्ट में लिखो बेस, या हो जाएगा एच, और ये हो गया हाइट। हाँ, इसी को छोटा लिख लो, परपेंडिकुलर इसे कर सकते हो, अच्छा रहेगा परपेंडिकुलर कर लो। हाइट या परपेंडिकुलर एक ही होता है। बेस हाइट इसको हाइपोटेनस, चूंकि एच एच मैच कर रहा था इसलिए मैं चेंज करवाया। तो पढ़ोगे क्या होता होगा, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर, या और क्या लिख सकते हो, अंडर रूट बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या, हाइपोटेनस। हाइपोटेनस मीन्स क्वेश्चन ये रहेगा कि मान लो कोई पहले यहाँ से ऐसे चला, फिर यहाँ से ऐसे चल लिया, तो आपसे पूछ देगा कि what is the minimum distance from his starting point, what is the minimum distance from his starting point. तो आपको ये वाला निकालना पड़ेगा, ना कि ये वाला। और यहीं से क्या आ जाएगा आपका हाइपोटेनस का थ्योरम का यूज करके आप क्या निकाल सकते हो, आप निकाल लोगे डिस्टेंस, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसका यूज आएगा आगे चल करके हम देखेंगे जैसे जैसे आएगा से। तो मेनली आपके पास यहाँ क्वेश्चन कैसे कैसे पूछा जाता है तो एक बार ये देख लो। ये तो बेसिक सा थ्योरम रहा क्या कि सर चार Direction, चार सब Direction और, अ, क्लॉकवाइज मूवमेंट, उसी को राइट मूवमेंट बोल सकते हो या एंटी क्लॉकवाइज मूवमेंट, या उसी को बोल सकते हो, अ, left side movement, leftward movement. अब थोड़ा सा देखो क्वेश्चंस क्या क्या इसमें पूछा जाता है, क्वेश्चंस कैसे कैसे पूछा जाता है सो देख लेते हैं। क्वेश्चंस पे जब आओगे ना तो पहला क्वेश्चन तो वही फाइनल Direction पूछ लेगा, क्या Direction पूछ लेगा, फाइनल Direction, या आप सीधा सीधा लिखो फाइंडिंग Direction, फाइंडिंग Direction. पहला क्वेश्चन आपसे Direction निकालने पूछ देगा कि इस Direction में भी वो चल रहा है क्या है। दूसरा क्वेश्चन आपसे डिस्टेंस निकालने पूछ देगा, दूसरे टाइप का, जैसे बताया ना हाइपो, मतलब हाइपोटेनस थ्योरम का वहाँ पे यूज करेगा, ठीक है, हाइपो पाइथागोरस थ्योरम का, ठीक है। तो Direction निकालने पूछ देगा आपसे, सॉरी Direction तो है, डिस्टेंस निकालने आपसे पूछ देगा कि अभी वो कितना डिस्टेंस पे है, फाइनल डिस्टेंस है। तीसरा क्वेश्चन में दोनों पूछ दे सक-, देता है, डिस्टेंस भी और Direction भी, ठीक है, डिस्टेंस भी और Direction भी, मीन्स आपसे डिस्टेंस भी पूछेगा, एक ही साथ दोनों पूछ देगा, डिस्टेंस भी और Direction भी, डिस्टेंस भी और Direction भी पूछ देगा, Direction भी पूछ देगा, डिस्टेंस और Direction भी पूछ देगा। अभी एक नया टाइप का कंसेप्ट भी चला है, ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन पूछने लगा है, मीन्स ग्राफ दे देगा, बताऊंगा क्या होता है। आपके पास क्या करें, ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन, एक ग्राफ बना देगा, ग्राफ बेस्ड क्वेश्चन, और उसके बाद क्या पूछेगा, पूछ देगा आपसे क्वेश्चन की डिस्टेंस बताएं या Direction बताएं, करवाएंगे एक दो क्वेश्चन भी करवा देंगे। और एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ देता है, शैडो कंसेप्ट, जिसे भी हम करवाएंगे, क्या शैडो कंसेप्ट, शैडो कंसेप्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, आसान होता है, इसलिए पूछ दिया जाता है। तो शैडो कंसेप्ट तो चैप्टर देखने में आसान लगता है, लेकिन क्वेश्चन बहुत सारा बन जाता है। जैसे बताया Direction फाइंड आउट करने आपसे पूछ देगा, फिर क्या पूछेगा, डिस्टेंस निकालने पूछ देगा, डिस्टेंस Direction दोनों पूछ सकता है, ग्राफ दे करके क्वेश्चन पूछ सकता है, या आपसे क्या करेगा, शैडो कंसेप्ट वाली क्वेश्चन पूछ सकता है। क्या शैडो कंसेप्ट वाली क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, यहाँ तक ये तो हो गया इंट्रोडक्शन। कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं और आज क्वेश्चन करेंगे Direction निकालने वाला ही, ताकि कंफ्यूजन ना हो या खिचड़ी ना बन जाए मन में, Direction निकालने वाला भी। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे क्या है, तो आपके पास क्वेश्चन है, सो देखो क्वेश्चन है ए मैन फेसिंग वेस्ट, हाँ a man facing west, facing west, ठीक है, he turns 45 degree in the clockwise direction and another 180 degree in the same direction, in the same direction, 180 degree उसी Direction में, ठीक है, and then 270 degree in the anti clockwise direction, and then 270 degree in the anti clockwise direction, in the anti, anti clockwise direction, ठीक है, in the anti clockwise direction, which direction is he facing now, which direction. बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है, शायद ही कोई बुक हो और एक क्वेश्चन न मिले। इज ही फेसिंग नाउ, चाहे कोई मॉडल पेपर हो, गेस पेपर हो, क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। वो अब किस Direction में फेस कर रहा है बताएंगे, वो अब किस Direction में फेस कर रहा है। क्वेश्चन क्या है दोस्त, a man is facing west, बना लो, क्या है, वेस्ट इस साइड बनाया था, मान लो मैन का मुंडी अभी इस साइड है, इस साइड भाई साहब ने फेस कर रहा है, एकदम बिल्कुल आसान सा समझा रहा हूँ। बोल रहा है 45 degree in the clockwise. Clockwise क्या होता है, इस साइड होता है, ठीक है, मार्कर चेंज करके समझा दे रहा हूँ। तो 45 डिग्री मतलब यहाँ आया वो, ठीक है, बोल रहा है फिर से 180 degree in the same direction. 180 degree same का मतलब क्या हुआ, सीधा सीधी अपोजिट, मैं समझ जा दूँ, 180 होता है ना, ये ऐसे है तो उसका अपोजिट 180 डिग्री, ठीक है, यहाँ तक तो ठीक है आपका, ठीक है। क्यों 180 डिग्री आपका इस, इस Direction में पहुंच गया, ठीक। आगे चलो, अब बोल रहा है 270 degree in the anti clock. आप देखो 180 ऐसे चल रहा था ना, एंटी क्लॉकवाइज इस साइड, तो 270 मतलब क्या, 180 तो ये कंप्लीट हो गया, बाकी 90, ठीक है, बाकी 90 ध्यान से सुनो, तो 180 और 45 225 मीन्स ए Direction, अगला 45 ले लेंगे तो 270 हो जाएगा, बिल्कुल समझे। फिर क्या मैं बोला, यहाँ से 270 निकाल सकते हो, बिल्कुल। अच्छा एक चीज़ ध्यान से देखो, ये Direction कौन सा निकला, तो ये वेस्ट था, ऑब्वियस सी बात है साउथ होता है, तो इसे क्या लिख सकते हो, साउथ वेस्ट। मीन्स ओ भाई साहब अभी कहाँ है, साउथ वेस्ट में, कितना आसानी से समझ गए, छोड़ो ये सब मोह माया। और आसानी से कैसे समझो, तो ये बताओ, कोई भी चीज़ 360 डिग्री पे घूम जाती है, मीन्स आप जहाँ से चलो, अभी तो समझाया चार बार लेफ्ट या चार बार राइट लोगे तो वहाँ आ जाए। मान लो यहाँ से आपको एंटी क्लॉकवाइज 270 चलना था, तो क्लॉकवाइज सीधे 90 चल लेते तो नहीं आ जाते, बात हुई ना, मतलब सीधे 360 चला दिया, 270 चला हुआ है, 270 चलना है तो उससे अच्छा 90 और चला दो, उल्टा चला दो, तो 45 ए हो जाता, 45 ए हो जाता। इससे भी आंसर क्या हो जाता, साउथ वेस्ट। इससे भी और आसान चाहिए तो ऐसे समझो, इससे भी आसान करके बताऊंगा, कैसे बताओगे सर, अभी देख लो। देखो ध्यान से, चार direction north south east west लगा दिया। वो भाई साहब हैं वेस्ट पे, मान लो इस साइड है, ठीक है। अब ये देखो टोटल क्लॉकवाइज दो बार चला है, 45 और वन एट, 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 ए, मतलब 180, तो 225 डिग्री वो क्लॉकवाइज चले, ठीक है। और अब 270 उनको चला रहे हो तुम क्या, <coughs> एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। अच्छा क्लॉक एंटी एक दूसरे का अपोजिट होता है ना, तो 270 तो चलने में 225 तो ही मैनेज कर लेंगे, मीन्स एक्स्ट्रा यहाँ से क्या निकलेगा, 45 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। भाई ख़त्म करो ना बात यहीं पे। मैं क्या बोला, टोटल क्लॉकवाइज आपने कितना चला 225, और एंटी क्लॉकवाइज चल रहा हो 270, मीन्स 45 डिग्री सीधे यहाँ से एंटी क्लॉकवाइज निकाल लो, यहाँ खड़ा है एंटी क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की अपोजिट Direction, कितना हो जाएगा सीधे 45 डिग्री एक ही बार में निकाल के काम खत्म करो ना, क्या इतना सोचना है। आंसर क्या हो जाएगा 45 डिग्री, मीन्स ये था साउथ, ये था वेस्ट, आपका क्या आंसर हो गया साउथ वेस्ट। एक ही बार में काम खत्म, क्या इधर उधर की बातें करना, ठीक है यहाँ तक बिल्कुल। आगे चलते हैं, अभी दो, एक दो क्वेश्चन और करते हैं किस पे, Direction पे। आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सो देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है A B C D playing cards, A and B are partners. आसान सा क्वेश्चन ये भी है। A B C D are playing cards, A and B are partner, A and B are partners, A and B are partners, ठीक है। A and B are partners, D faces north, if A faces west, D faces north. इसमें क्या बोल रहा है, D faces north if A faces west, if A faces west then we, we towards the south, then who faces towards the south, means who faces towards the south. आसान सा क्वेश्चन, लोग कंफ्यूज हो जाते हैं चार पार्टनर्स देख करके। घबराओ नहीं, गांव में ताश खेले होगे तो देखे होगे, खेलना भी चाहिए, टाइम पास का अच्छा सिस्टम होता है। क्या मैं बताना चाह रहा हूँ सो देखते हैं क्या है। इधर आओ, A and B are partner, D faces north. अब ए और बी पार्टनर है तो ऑब्वियस सी बात है सी और डी पार्टनर्स हो गए, दो दो पार्टनर का गेम खेला जाता है। डी फेसेज नॉर्थ तो गलती से भी, गलती क्या होगा, आप इस साइड बैठा लोगे, नॉर्थ का फेस करना मतलब ऐसे बैठा हो, इनका पार्टनर है तो ऑब्वियस सी बात है सी इनके सामने बैठे होंगे, साउथ फेस कर रहे होंगे। ये तो यहीं से बन जा रहा था और आगे तो क्वेश्चन ही नहीं देना था, आसान सा क्वेश्चन कर दिया है। अब बोल रहा है ना क्या, डी फेस, एक और दिया हुआ ए फेसेज वेस्ट, मतलब ए बैठा हुआ मुंडी वेस्ट की तरफ है। ये नहीं सोचना कि बैठा हुआ किसे, बैठा तो ईस्ट में है लेकिन Direction मुंडी देखेगा वेस्ट की तरफ ना, तो बी कहाँ बैठेगा, तो बी बैठेगा ईस्ट की तरफ। तो आंसर कितना आसान question, who faces the south, कौन भाई साहब सी। मान लो उसी तरह पूछ देता हु फेसेज द ईस्ट, तो ईस्ट फेस करने वाला कौन होता, बी होता। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, कौन सा होता, बी होता। एकदम बिल्कुल इजी इजी क्वेश्चन इस टाइप में पूछा जाता है, बस परेशान मत होना, सब बताएंगे, बना सकते हो आप, ठीक है। अब देखते हैं एक चीज, यहाँ, यहाँ तक देखते हैं आगे क्या हो गया। सेकंड देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी टाइप के क्वेश्चन है, देखो if A is to the south of B, आसान आसान सा क्वेश्चन आज करवा रहा हूं। If A is to the south of B, to the south of B, ठीक है, A is to the south of B and C is to the east of B, and C is to the east of B, C is to the east of B. In which direction is A with respect to C? In which direction, in which direction is A with respect to C, with respect to C, with respect to C. आगे चलते हैं, आसान सा क्वेश्चन है, पहले पढ़ेंगे आराम से फिर बनाओगे। स्क्रीन को करो pause. A is to the south of B, मतलब बी के साउथ में ए है तो बी ऊपर, तो ए कहाँ लगा दिया, नीचे, समझ गए, step by step. A is to the south of B, C is to the east of B, तो बी को पहले खोजो, बी मिल गया क्योंकि लिंक खोजा जाता है ऐसा क्वेश्चन में। C is to the south east of B, C कहाँ होगा, ईस्ट मतलब बताया हूँ राइट साइड, ठीक है। बी अब बोल रहा है in which direction is A with respect to C. Question अलग अलग बन सकता है, ध्यान से गलती हो जाएगा। क्या ए को पूछा जा रहा है विथ रेस्पेक्ट टू सी, अच्छा सी के रेस्पेक्ट में, तो यहाँ कोऑर्डिनेट आप शिफ्ट कर लोगे, ठीक है, तो सीधा सीधे क्या बन जाता है आंसर, सी के रेस्पेक्ट में ए किधर है, ए कहाँ है बेचारा, बीच में आ रहा है, ये किसके किसके, साउथ का और वेस्ट का, तो आपका आंसर हो जाएगा साउथ वेस्ट। आंसर क्या हो जाएगा आपका, साउथ वेस्ट। यदि सेम क्वेश्चन पूछा जाता है, देखो बस थोड़ा सा अंतर होता है, यहाँ पे कर देता है C is with respect to A, with respect to what, with respect to A, तो सीधा सीधे आंसर बदल जाता है। तो ए को रेफरेंस पॉइंट माने किसके रेस्पेक्ट में, ए के रेस्पेक्ट में, ए को रेफरेंस पॉइंट मानते हैं और सी देखते हैं कहाँ पे, तो सी बन जाता कहाँ कहाँ पे, तो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में बन जाता है ना इसके रेस्पेक्ट में सी, मीन्स ए देख रहा है सी को, रेफरेंस ऐसे शिफ्ट किया जाता है, तो आंसर हो जाता क्या, नॉर्थ और ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट आंसर हो जाता। अभी आंसर आ जा रहा है साउथ वेस्ट। तो क्वेश्चन थोड़ा ढंग से समझना, नहीं तो गलती हो जाने का चांस रहेगा। इस टाइप का क्वेश्चन एक दूसरे के रिस्पेक्ट में ही पूछा जाता है, इसलिए ढंग से समझना है, गलती करने से बचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम देखते हैं, आपके सामने है, हाँ, Divya joins 10 kilometre east, Divya journey 10 kilometre east then 10 kilometre south west. Question है आपके पास, ये समझो ना, ए ट्रेवल्स, हाँ, 10 kilometre east then ten kilometre south west, then ten kilometre south west he against journeys ten kilometre to north west, he against travels ten kilometre to north west, to north west, ten kilometres to north west, then which direction is he from the starting point. बताया ना, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, which, in which direction starting point वो अभी किस Direction में है, in which direction is he from the starting point. कैसे समझोगे? टेन किलोमीटर ईस्ट ये ट्रेवल्ड, मान लो ये यहाँ पे थे, दस किलोमीटर ईस्ट इस Direction में गया, एकदम आसान आसान सा, ठीक है। दस किलोमीटर फिर साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट का मतलब क्या हो गया, दस किलोमीटर साउथ वेस्ट, वहाँ से मान लो यहाँ से साउथ वेस्ट समझा जाए, ये रेफरेंस हो गया, यहाँ अब शिफ्ट करवा देना है, साउथ नीचे वेस्ट इस साइड, मीन्स दस किलोमीटर कहीं यहाँ चला होगा, कहीं पे होगा यहाँ पे दस किलोमीटर, ठीक है दोस्त, दस किलोमीटर अभी चला है, ठीक है। अब यहाँ से फिर चल रहा है क्या, फिर चल रहा है again travel ten kilometre north west. अच्छा, इसका नॉर्थ वेस्ट क्या समझोगे, अब इधर साउथ वेस्ट आया, ये रेफरेंस मान लो यहाँ पे शिफ्ट भी आपने कर दिया, तो नॉर्थ वेस्ट का क्या मतलब हो गया, नॉर्थ वेस्ट का मतलब हो गया कि यहाँ से आपने चलोगे, साउथ वेस्ट वो था ना, और ये नॉर्थ वेस्ट, हाँ देखो यहाँ रेफरेंस हमने शिफ्ट किया, मान लो यहीं पे कहीं पे, तो नॉर्थ उस साइड वेस्ट उस साइड, मीन्स दस किलोमीटर कहीं इस साइड चलेगा ना, दस किलोमीटर कहीं ऐसे होगा, दस किलोमीटर चला दिया, ठीक है। अब आपके पास यहाँ देख लो, थोड़ा ऑप्शन देख लेना, क्या south north west east, south north west east आपके पास क्या है ऑप्शन है, साउथ नॉर्थ वेस्ट ईस्ट। देखते हैं ऑप्शन से चलना, साउथ नॉर्थ वेस्ट ईस्ट। अब देखो क्या इनिशियल पॉइंट से कहाँ है, इनिशियल पॉइंट यहाँ था, अभी मान लो भाई साहब ये हैं, ठीक है। अब देखो कैसे करें सर, समझो ध्यान से, ऑप्शंस कौन बेटर, अब यहाँ पे ऑप्शंस चुनना है आपको बेस्ट, बेस्ट ऑप्शन कौन सा हो, क्योंकि एग्जैक्ट देखो कहीं पे भी इस लाइन में नहीं आएगा, ये तो कंफर्म है, क्योंकि दस चला है, दस यहाँ से इस लाइन में नहीं आएगा, थोड़ा नीचे रहेगा, लेकिन एग्जैक्ट इन सब में बेस्ट देखो, क्योंकि मन कर रहा होगा या तो सर साउथ भी आंसर हो सकता है, वेस्ट भी आंसर हो सकता है इसके रिस्पेक्ट में, लेकिन चूंकि साउथ वेस्ट आंसर नहीं है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, वेस्ट, क्योंकि अभी यहाँ पे था, अभी मान लो यहाँ पे पहुँचा हुआ है दस कि ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर आ जाएगा वेस्ट। ऐसा क्वेश्चन भी आपके पास पूछा जाता है, आंसर क्या आ जाएगा, वेस्ट। एक आध और आसान सा क्वेश्चन देख लेते हैं, उसके बाद इस लेक्चर को करेंगे खत्म। एक आध और आसान सा आंसर क्वेश्चन क्या हो जाता है, सो देखो ध्यान से, हम्म, क्या है, if all the directions are rotated, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, all the directions are rotated, if all the directions are rotated, ठीक है, all the directions are rotated इस तरह से, सो that, हाँ, so that north is change to west and east is east to north, north is, north is change to west and east to north, and E मतलब ईस्ट, ईस्ट टू नॉर्थ, ठीक है, east to north and so on, then what comes in place of north west and so on, then what comes, comes in place of, in place of north west, then what comes in place of north west, north west के प्लेस में क्या आएगा, क्या आएगा, क्या आएगा, देखना है एक बार। बोल क्या रहा है, जैसे इस क्वेश्चन को ऐसे बनाना होता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बोला है ना भाई साहब, rotated north is change to west, नया वाला बता रहा हूँ, north is change to west and east to north, east क्या हो गया, नॉर्थ बदल, नॉर्थ जो है ना वो वेस्ट बन गया है, मतलब ब्लैक वाले से लिख रहा हूँ, ये बन गया है वेस्ट, ईस्ट बन गया नॉर्थ, अब सो ऑन, मतलब समझ रहे हो क्या हो रहा है, इस तरह से पूरे कोऑर्डिनेट को शिफ्ट करवा दे रहे हैं। जैसे ये वाला यहाँ चला गया, ये वाला यहाँ चला गया, तो ये वाला यहाँ आ जाएगा, मीन्स इसे क्या लिखोगे, ईस्ट लिखोगे, और ये वाला यहाँ चला जाएगा, इसे क्या लिखेंगे, साउथ लिखेंगे। यहाँ तक समझे, हर किसी को 90 डिग्री क्लॉकवाइज में शिफ्ट करवा दिया। आगे चलते हैं, बोल रहा है so on then east to ने then what, north west के प्लेस पे कौन सा आएगा। अच्छा नॉर्थ वेस्ट पहले था क्या, ये वाला था पहले, नॉर्थ वेस्ट था ना, पहले ये नॉर्थ वेस्ट था, अब इस Direction में क्या आएगा, तो देखो किसके किसके बीच में पड़ा है, south west, means your answer will be south west. आपका आंसर क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट। कितना आसान चीज़ है, पहले बना लिया और फिर बोला कि भाई अब क्या आएगा, तो पहले तो नॉर्थ वेस्ट था, लेकिन अब क्या शिफ्ट हो गया ना सारी चीज़ें, तो क्या हो जाएगा, साउथ वेस्ट हो गया आंसर आपका। ठीक, क्या आंसर रहा, south west, your answer will be south west. ठीक है, ये सब Direction वाले क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन और अगले लेक्चर में भी Direction वाला करवा देंगे, फिर आएंगे डिस्टेंस वाले में और फिर देखेंगे डिस्टेंस Direction दोनों कैसे पूछा जाता है। तो आज के लेक्चर को यहीं तक रखते हैं। सेम रिक्वेस्ट, इतनी मेहनत लगती है तो लाइक करें, अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब करो और दोस्तों में शेयर भी करते रहें। Thank.